साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आपको धान की फसल के बारे में एक नई वीडियो के साथ में जोड़ना चाहता हूं और आज की वीडियो का मुख्य जो मकसद है वो ये है कि आप कुछ सवालों के अपने कंक्लूजन भी सुन लें कि बहुत सारे किसान साथियों को बकानी रोग में बहुत समस्याएं आई हैं और बकानी रोग आज भी उसी तरह से बना हुआ है, समस्या बना हुआ है किसान भाइयों के लिए, लेकिन जानकारी का अभाव होने के कारण बकानी रोग को हम नियंत्रित नहीं कर पा रहे हैं। तो किसान साथियों, बकानी रोग के बारे में आज बात करेंगे और बकानी रोग को नियंत्रित करने की दवा के बारे में मैं जरूर आपको बताऊंगा और 100% कारगर दवा के बारे में आज आपसे बात करूंगा। साथियों, अगला सवाल बहुत सारे किसान भाइयों का लगभग रहता है कि हमें सूड़ी गिड़ार में जो हमारे खेत में पहले आई थी अब काफ़ी हद तक नियंत्रित है, लेकिन अभी भी हमारे खेत में है, तो हमें क्या करना चाहिए? और अब बालियां आने वाली हैं तो सूखी बालियां निकलेंगी, उससे हमें सावधान होने की ज़रूरत है। अगर सूखी बालियां निकलती हैं हमारे खेत में तो वो सीधे हमारी पैदावार पर नुकसान करेंगी, चोट करेंगी। साथियों, अगर बात करें यहाँ पर तीसरे पॉइंट की, तो बहुत सारे किसान भाइयों का एक सवाल है कि अच्छे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में बताइए जिसके जरिए से हम अपने खेत में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का यूज़ करके अच्छी पैदावार ले सकें। साथियों, बहुत सारे किसान भाइयों के क्वेरी हैं कि हमने धान के खेत में अभी धान काटे थे और धान के खेत में दोबारा से धान की रोपाई करी है, तो हमें कैसे ट्रीटमेंट करना चाहिए। कुछ साथियों ने कहा है कि हमें मक्का के खेत में दोबारा से हम रोपाई करने जा रहे हैं, तो मक्का के खेत में धान की रोपाई करते समय हमें क्या सावधानियां रखनी चाहिए। साथियों, ये 4 से 5 पॉइंट हैं, बड़े महत्वपूर्ण पॉइंट हैं और इनमें से हो सकता है कि आपके कुछ जरूर सवाल होंगे जिसके जरिए से आपको भी यहाँ पर लाभ देखने को मिलेगा। तो पूरी वीडियो जरूर देखें जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ उठा सकें। साथियों, सबसे पहले बात करते हैं बकानी की। बकानी एक ऐसा रोग बन गया है कि ये किसान साथियों के बिल्कुल फसल में नासूर की तरह काम कर रहा है। अगर बकानी को समय पर नियंत्रित ना किया जाए तो ये 8 दिन के अंदर आपकी सारी फसल को बर्बाद कर सकता है और बहुत सारे खेत इसने बर्बाद किए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। साथियों, बकानी के लिए मैं आपको एक बिल्कुल फिक्स दवा बता रहा हूं कि आप यहाँ फिप्रोनिल 5% ले लें लिक्विड में, ठीक है। ज़्यादा ही बकानी ने घेर रखा है तो 500 सौ एम एल लें, कम है या मध्यम है तो आप यहाँ पर 250 एम एल फिप्रोनिल लें और उसे मिलाएं लगभग 180 लीटर पानी के साथ और तुरंत उसका स्प्रे कर दें। आप यकीन मानिए बकानी आपके खेत से तुरंत खत्म हो जाएगी और बकानी आगे नहीं बढ़ेगी, ये मैं 100% गारंटी से कह सकता हूँ। बहुत सारे किसान साथियों ने अपने चैनल के माध्यम से इस चीज़ का फ़ायदा उठाया है और उसका उपयोग करने के बाद में उनके खेत से बकानी बिल्कुल रुक गई है, कंट्रोल हो गई है। और फिप्रोनिल आपका लगभग 250 से 300 रुपये का प्रोडक्ट पड़ता है। ये सबसे सस्ती दवाओं में आता है, इसलिए मैं इस दवा को प्रमोट कर रहा हूँ, बार-बार इस चीज़ को कह रहा हूँ कि आप इसका फ़ायदा उठाएं। दूसरी बात कि बहुत सारे किसान साथी इस चीज़ पर आर्ग्यूमेंट करते हैं कि जी फिप्रोनिल बकानी को कैसे नियंत्रित कर लेगी, ठीक है। फिप्रोनिल इंसेक्टिसाइड है, बकानी फंगी, फंगस का रोग है।
तो आप मुझे एक बार श्योरिटी के साथ क्या कह सकते हैं कि बकांदी फफूंद से आती है, ये मैं मानता हूं, ठीक है, लेकिन आगे वो फफूंद ही रेगुलर बनी रहती है पौधे के अंदर। ऐसा कौन सा फफूंद है जो पौधे को बढ़ा देता है? ये फफूंद नहीं है। फफूंद बनने के बाद में बकांदी के अंदर जिब्रेलिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है पौधे में और जिब्रेलिक की वजह से एक पौधा लंबा बढ़ जाता है। आप ये तथ्य समझिए, ठीक है। जिब्रेलिक एसिड की वजह से पौधे पौधा हमारा लंबा बढ़ जाता है और जो फिप्रोनिल है वो फिप्रोनिल जिब्रेलिक एसिड के साथ में रिएक्ट करती है और जो पौधा लंबा बढ़ गया होता है उस पौधे की बढ़वार को रोक देती है, नियंत्रित कर देती है और उस पौधे के बराबर से जो फुटाव आता है निकल के, उस फुटाव में अच्छी बालियां देखने को मिलती हैं। तो इस टाइप से ये काम करती है, इस चीज को ऐसे समझें, ठीक है। अगली बात, दूसरा पॉइंट है बहुत सारे किसान साथियों का सूड़ी गिड़ार को लेकर कि हमारे खेतों में सूड़ी लग चुकी है या लग रही है या आने वाले समय में लग सकती है, तो हम उसे कैसे नियंत्रित करें। किसान साथियों, सूड़ी में आपने बहुत सारे कार्टअप यूज कर लिए, बहुत सारे लैम्डा यूज कर लिए, बहुत सारे अदर साल्ट यूज कर लिए, लेकिन 100% कितने किसान साथी हैं जो ये कहते हैं कि 100% हमारे खेत से रोग गायब हो गया है? साथियों, 100% किसी भी खेत से ऑलमोस्ट रोग गायब नहीं हुआ है, ठीक है। और लगभग लगभग अभी भी 60 से 70% खेत ऐसे हैं जिनके अंदर सूड़ी लगी हुई है, ठीक है। उसका कारण क्या है कि हम हल्के कीटनाशक लगाकर उन्हें बार-बार ट्राई करते जा रहे हैं और दो-दो चार-चार बार स्प्रे करने के बावजूद भी ये रोग खत्म नहीं हो रहा है। इसमें हमारे नुकसान बहुत बड़े स्तर पर हो रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ पर या तो coragen ले लें, ठीक है। coragen जो 120 ml से 150 ml की डोज गन्ने के लिए होती है, आपके धान के खेत में मात्र 60 से 70 ml की डोज है। बहुत सारे किसान कहते हैं कि ये महंगा पड़ेगा, ठीक है। महंगा क्यों पड़ेगा? आपने 1500 से 1600 रुपए की दवा ले ली, ठीक है, जो कि लगभग 150 ml है, और उस दवा को आप 12 यानी कि 2 एकड़ जमीन में यूज कर रहे हैं, तो आप बताइए कहाँ महंगा है? 100 से सवा सौ रुपये प्रति बीघा के हिसाब की डोज है, ये महंगी नहीं है, ये आपके हिसाब से सही है, आप इसका इस्तेमाल करें। अगर इसका इस्तेमाल सही समय पर कर लेंगे तो इसके ज़्यादा रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अब दूसरी दवा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है दीमक की। बहुत सारे किसान साथी कहते हैं कि हमारे खेतों में अभी हमने धान काटा है, धान काटने के बाद में दोबारा धान की रोपाई करी है, तो दोबारा धान की रोपाई करते समय हम क्या ऐसा साल्ट लगाएं जिसकी वजह से हमें दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। तो देखिए, आपने धान की कटाई करी है, आपके दोबारा की धान में एक तो सबसे ज़्यादा दीमक का स्कोप देखने को मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पर नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से खेत के अंदर आपको फंगस के रोग ज़्यादा देखने को मिलेंगे।
15 से 16 दिन पर आपको दीमक आपके खेत में देखने को मिलेगी। उस समय पर आप यहाँ पर coragen लेकर आइए। coragen के अंदर लगभग 200 से 250 ग्राम यहाँ पर थाइमोथॉक्सम मिक्स करें। coragen की साल्ट के साथ में थाइमोथॉक्सम मिक्स करें और उसका एक स्प्रे करें। आप 15 दिन पर या 18 दिन पर जब एक स्प्रे इस चीज़ का कर देंगे तो आप देखेंगे कि coragen एक तो आपके खेत में सूडी नहीं लगने देगी, जो कि 15 से 18 दिन पर ही आजकल आ रही है लास्ट ऑलमोस्ट, ठीक है। दूसरी बात कि जो थाइमोथॉक्सम का आप स्प्रे करेंगे coragen के साथ में मिला के, एक स्प्रे में ही दो का काम हो जाएगा। और दूसरा क्या कि आपके खेत में जितनी भी दीमक लगी हुई होगी वो दीमक खत्म हो जाएगी, ठीक है। तीसरी बात कि आप जब coragen का स्प्रे करेंगे तो coragen बहुत अच्छा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का भी काम करता है, पौधे में फुटाव बहुत तेजी से आएगा और पौधा जब रोग मुक्त रहेगा यानी कि गिड़ार उसको नहीं इफेक्ट करेगी तो पौधे में अच्छे फुटाव और अच्छी बढ़वार देखने को मिलेगी, ठीक है। इस काम को आप 15 से 16 दिन पर कर लें, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। दूसरी बात, बहुत सारे किसान साथी कह रहे हैं कि हमने धान के खेत में धान लगाया या धान नहीं भी लगाया है फिर भी हमारे खेत में पत्तियाँ लाल पड़ती जा रही हैं, ठीक है। ये लाल पत्तियाँ होने का कारण है नाइट्रोजन। आपने खेत में पेल के यूरिया लगाया है, ठीक है, कि हमने आ, इस चीज में आपकी शान बढ़ती है क्या कि मतलब हम दो बीघा, चार बीघा या छह बीघा जमीन में दो बैग यूरिया के पटक दें। साथियों, क्यों बेकार में अपना इस चीज में नुकसान कर रहे हो? फसल तो खराब हो ही रही है, पैसे का नुकसान तो हो ही रहा है, ठीक है, उससे हमारी मिट्टी भी खराब हो रही है। आप इस चीज में यूरिया की मात्रा को नियंत्रित करें, मात्र पाँच किलोग्राम प्रति बीघा के हिसाब से, यानी 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब की डोज ही लगाएँ, इससे ज़्यादा यूरिया ना लगाएँ। अब सॉल्यूशन क्या है कि जिन पौधों की पत्तियाँ लाल पड़ रही हैं उसके बारे में बताता हूँ कि जो coragen का आप स्प्रे करें उसके अंदर यहाँ पर एक कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब तिरसठ परसेंट के फंगिसाइड का 250 ग्राम का पैकेट मिक्स कर लें, ठीक है। यही स्प्रे आपके खेत में उस समय के फंगस को बचा लेगा, जो कि फंगस ज़्यादातर खेत में 24 से 30 दिन या 35 दिन की अवस्था में देखने को मिल रहा है, ठीक। यहाँ पर आपका जो समाधान है वो कीटनाशक के जरिए से, फंगिसाइड के जरिए से और दीमक जो इंसेक्ट आ रहा है खेतों के अंदर उससे बचाने का काम करेगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी खेती को यहाँ से बचाएँ। अगली बात, बहुत सारे किसान साथी कह रहे हैं कि हमारे खेतों में पत्ता लपेट की समस्या देखने को मिल रही है, तो क्या इसका क्या करना चाहिए? देखिए, पत्ता लपेट कोई ऐसी बड़ी समस्या नहीं है जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड या बहुत ज़्यादा कीटनाशक लगाने की ज़रूरत है। आपने देखा होगा कि जो पत्ता लपेट वाला कीट है वो आखिरी सिरे पर जाकर लपेटता है पत्ते को।
उस पत्ते से जो हमारी गोभ का पत्ता होता है उससे उसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। जो गोभ का पत्ता है वो सही सुरक्षित रहना चाहिए। अगर गोभ का पत्ता सुरक्षित चल रहा है तो आपको इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने खेत में ये चीज़ देख लें कि 100 पत्तों में क्या हमारे 20 पत्ते लपेट में आ रहे हैं या 10 पत्ते लपेट में आ रहे हैं। अगर आपको लगता है कि 10 से 20 पत्ते लपेट में आ रहे हैं और वो पत्ता इतना लपेटता जा रहा है कि उसमें जो गोभ का पत्ता है वो भी उसने कवर कर लिया है या कवर करने की अवस्था में है, तो उस समय पर आप एक क्लोरोसाइफर का स्प्रे कर दें, उसी से वो नियंत्रित हो जाता है। प्रोफेक्स का स्प्रे कर सकते हैं, 250 एम एल दवा लेके उसका आप स्प्रे कर दीजिए तो वो नियंत्रित हो जाता है उससे। उसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लंबी अवधि के कीटनाशक में आप coragen का स्प्रे कर दें, ठीक है। दूसरा, दीमक अगर आ रही है खेत के अंदर तो coragen में ही थाइमोथॉक्सम मिला के स्प्रे करें। तीसरा साल्ट है कि आपको लगता है कि पत्ता, और हाँ खासकर उन खेतों में जिन खेतों में दोबारा से धान लग रहे हैं, तो वो किसान साथी तो विशेषकर ध्यान दें कि उनके खेतों में फंगस के अटैक ज़्यादा होंगे, ठीक है। फंगस के अटैकों से बचने के लिए हमें यहाँ पर कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब 63% का यूज़ कर लेना चाहिए 20 से 25 दिन की अवस्था में ही। और इसके बाद में अगर आपको लगता है कि पौधे की जड़ों में कोई ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, तने में गलन आ रही है या सड़न आ रही है या हमारी पत्तियों में दिक्कत आ रही है या रेडनेस के स्पॉट आ रहे हैं, आप वहाँ पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का एक स्प्रे अलग से कर दें। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 250 ग्राम ले लें और उसके साथ में वैलिडामाइसिन मिक्स करें, ठीक है। वैलिडामाइसिन मिक्स करने के बाद में आप इसका स्प्रे करें, आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दूसरी बात, बहुत सारे किसान साथियों ने यहाँ पर खरपतवार नाशियों का उपयोग किया है, ठीक है। ज़्यादातर नॉमिनी गोल्ड जब भी उपयोग हम करते हैं और ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर लेते हैं, यानी कि छः बीघा यानी एक एकड़ ज़मीन से कम ज़मीन में हमने नॉमिनी गोल्ड का यूज़ कर लिया, तो ज़्यादा दवा होने की वजह से पत्तियों में नुकसान होता है, धान की पत्तियों की ग्रोथ रुक जाती है। अगर ऐसी अवस्था किसी भी खेत में बन रही है तो आपको यहाँ पर एक चीज़ विशेषकर ध्यान रखनी होगी कि ऐसी अवस्था में आप यहाँ कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ले लें, ठीक है। किसी भी दूसरी दवा का यूज़ ना करें, दूसरी दवा का यूज़ करने से कोई सॉल्यूशन नहीं होना है इसका। जब आपने खरपतवार नाशी का उपयोग कर लिया तो खरपतवार नाशी पूरे खेत में फंगस लेकर आ जाती है, जलन हो जाती है, इसे झुलसा भी बोलते हैं, ठीक है। और झुलसा में सबसे अच्छा काम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड करता है। इसके साथ में वैलिडामाइसिन भी 250 ग्राम मिक्स कर सकते हैं और 250 एम एल 250 ग्राम तो डाल दें कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और यहाँ पर 100 एमएल मिला लें वैलिडामाइसिन। इन दोनों साल्ट को मिला के स्प्रे कर दें। आपके खेत में अगर किसी भी टाइप के खरपतवार नाशी का इफ़ेक्ट हुआ है तो वो नियंत्रित हो जाएगा। मैं गारंटी से 100 परसेंट कह सकता हूँ कि आपको तीसरे से चौथे दिन इस चीज़ के रिजल्ट बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। ठीक है, आपके खेत में फुटाव भी शुरू हो जाएगा। फिर भी किसान साथियों, अगर आपकी कोई क्वेरी हो, पीजीआर की जहाँ तक बात है कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हमें कौन सा डालना चाहिए, तो देखिए coragen में जब आप स्प्रे करेंगे तो coragen में ह्यूमिक एसिड 250 ग्राम मिक्स कर लें। ठीक है, ह्यूमिक एसिड 250 ग्राम को coragen के 60 से 70 एमएल जो डोज है एक एकड़ ज़मीन की, उसके साथ में मिक्स करके आप स्प्रे कर दें। आपको इससे ज़बरदस्त पीजीआर कोई देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि कीटनाशक प्लस बूस्टर है, दोनों चीज़ें अगर मिल जाएंगी तो इससे अच्छा कोई पीजीआर नहीं है। आप दोनों साल्ट को मिला के स्प्रे कर दें, आपके खेत में ज़बरदस्त फुटाव देखने को मिलेगा, ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिलेगी। ठीक है, बहुत सारे किसान साथियों की क्वेरी है कि अब भाई हमारी बालियां निकलने वाली हैं और लेकिन जो तना छेदक है वो अभी हमारे खेत में है, हम क्या करें। साथियों 100 एम एल यहाँ पर 60 से 70 एम एल coragen लेके आओ, किसी भी हाल में लेके आओ और तुरंत स्प्रे करो। इससे बढ़िया कोई समाधान है नहीं इस चीज़ का। मैं इस चीज़ को पहले से भी कहता चला आ रहा था कि क्लोरेंट्रानिलीप्रोल वाले जो साल्ट हैं वही कंट्रोल कर रहे हैं और उन्हीं ने किया है। अब भी आप coragen लेकर इस चीज़ को नियंत्रित कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरे कोई उपाय आज की डेट में फ़िलहाल तो है नहीं। ठीक है, दूसरे साल्ट जो भी लॉन्च होंगे उनके बारे में भी ज़रूर जानकारी दी जाएगी। लेकिन किसान विवश है, अगर देखा जाए तो यहाँ पर किसान विवश हो गया है पूरी तरह से कि मार्केट के अंदर जो साल्ट हैं वो हमारे पहुँच से बाहर होते चले जा रहे हैं और हमारी खेतों में जो कीट है वो भी हमारे नियंत्रण से बाहर होता चला जा रहा है। तो ये जो अवस्था है ये हमारे लिए बहुत खतरनाक है। इस चीज़ से बचने के लिए हमें पहले से ही सतर्क होना पड़ेगा। थोड़े खर्चे ज़्यादा होंगे लेकिन करने पड़ेंगे, क्योंकि हमें फसल तो बचानी ही है। ठीक है, तो किसान साथियों आशा करता हूँ आपको ये जानकारी ठीक लगी होगी। इस जानकारी के आधार पर आप अपनी फसलों को ठीक कर पाएंगे। और फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी लगती है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। और जिन किसान साथियों को इस चीज़ की ज़रूरत है वो किसान साथी दूसरे साथियों को शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। साथियों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान भाइयों।